Hello students, welcome to Global Online, this is Ankhita Soud, So Paper 1 के final preparation में आज हम Higher Education System Unit का Superfast Revision Session आपके लिए लेकर आए हैं जहां पर students अगले 60 मिनट्स के अंदर हम इस complete unit को discuss करने वाले हैं यह बहुत important unit है और अगर अभी तक भी आपने इसके बारे में कुछ नहीं पढ़ा आपको कोई idea भी नहीं है तो यह video आपके लिए बहुत helpful है जहां से आपको पता चलेगा कि कौन-कौन से important topics है और कौन-कौन से ऐसे topics हैं जो बार-बार examination में पूछे जाते हैं Students अगर आप भी first attempt में this examination को qualify करना चाहते हो तो paper one पर major focus रखेगा और इसके लिए complete course भी हमने launch किया है जहां पर examination के level और latest questions के pattern के हिसाब से हम daily live lectures के साथ आपका पूरा syllabus examination से पहले cover करवाने की guarantee देते हैं इन live sessions में आपके concept के साथ-साथ MCQs और PYQs भी practice करवाए जाएंगे full syllabus mock test आपके लिए available है साथ ही 2000 plus MCQ question bank है जहां पर आपको अभी तक के सभी state के previous year questions मिल जाएंगे वो भी solution and explanation के साथ इस examination में इस question bank के बाहर से एक भी जवाल नहीं पूछा जाएगा ये भी हमारी surety है So students आपको classes join करने के लिए global online app download करना है store section पर search bar में course का नाम लिखिए इसके overview के अच्छे से देखने के बाद आप directly live classes में जाकर 9 p.m. हमारे sessions को daily join कर सकते हो and इसके अलावा students content पर जब click करोगे आपके पास already available recorded videos मिल जाएंगे आप देख सकते हो यहाँ पर दोनो languages में mock test है आपके examination से पहले यह सभी mock test आपको attempt करने है साथ ही जो भी videos हैं यह examination के लिए काफी है यहाँ पर आपको कुछ tricks भी बताई चाहेंगी जिसके अलावा आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं रहेगी so students यह best course है जो इस कम टाइम में भी आपको exam qualify करने में मदद करेगा आपको सरफ given numbers पर whatsapp के through contact करके इसको join करना है और कोई भी जाद information चाहिए तो आप comment करके भी पूछ सकते हैं इसमें सबसे पहले आप लोगों को पता होना चाहिए कि इंडिया में higher education system किस तरह से अभी काम करता है और पहले कैसे काम करता था तो इंडिया में higher education system का नियंतरित और प्रशासित रखने के लिए university grant commission यानि की UGC का निर्मान हुआ है किसे भी चीज को higher education में control करना है या administer करना है तो उसके responsibility UGC की है तो इस complete video lecture में हम लोग UGC के बारे में पढ़ेंगे और भी जो commissions है policies हैं जो government of India ने बनाई है higher education को बहतर बनाने के लिए जो की हर साल exam में पूशी जाती है हम वो भी discuss करेंगे उसके साथ ही आजादी से पहले पुराने जमाने में प्राचीन काल में इंडिया में education कैसे हुआ करती थी वहां से हम शुरू करेंगे जो की बहुत ही जादा important topic है examination के लिए तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं education in ancient India यानि की प्राचीन भारत की शिक्षा से प्राचीन भारत की शिक्षा में इसको पांच हिस्सों में divide किया गया है जिसमें की पहला है वैदिक पीरियड यानि की वैदिक काल जो की 1000 इसा पुरुव से लेकर के 600 इसा पुरुव के बीच में आता है दीसरा आता है Mediative Period यानि की मध्यकाल उसके बाद आता है Pre-Independence India यानि की British India जिसको बोलते हैं जो की आजादी से बिलकुल पहले का समय था Then we have Post-Independence India यानि की आजादी के बाद 1947 के बाद education इंडिया के education में क्या-क्या बदलाव आए है ये सब चीजे हम one by one सबसे पहले discuss करेंगे And मैं आपको बता दूँ कि इस topic में से दो से चार question हर साल हर shift में जरूर पूछे जाते हैं So सबसे पहले वेदिक काल से शुरू करते हैं वेदिक काल में क्या होता था Teacher और student नहीं होते थे उस समय गुरू और शिश्य हुआ करते थे ठीके गुरू और शिश्य हुआ करते थे School, University, College भी नहीं होते थे उस समय गुरू कुल हुआ करते थे तो गुरू कुल में कैसे पढ़ाया जाता था So वेदिक पीरियड में ठीके तो यहाँ पे क्या होता है देखो वेदिक पीरियड वेदिक पीरियड में मैंने आप लोगों को जैसे की बताया गुरू कुल होते थे गुरू मतलब टीचर कुल मतलब घर यहाँ पे जो शिश्य होते थे यहाँ पे जो शिश्य होते थे वो गुरू कुल में जाकर के रहते थे वैसे आज की समय में बच्चे होस्तर में जाकर के रहते पढ़ते हैं, वैसे ही शिष्य गुरुकुल में जाकर पढ़ते थे, और वहाँ पे बच्चों को क्या पढ़ाया जाता था? वहाँ पे बच्चों को वेद के बारे में बताया जाता था. तो सबसे important point यहाँ पे है वेदाज. वेदाज essentially means knowledge. वेद का मतलब होता है knowledge. जो की हमें हमारी संस्कृती, हमारे हर चीज़ के बारे में बताते हैं. तो total हमारे पास कितने वेद होते हैं? total हमारे पास 4 वेद होते हैं. पहला वेद है Rig VED, RIG. तीसरा वेद आता है अथर्ववेद. तो यह चार वेद थे जो की वेदिक पीरियड में पढ़ाये जाते थे. इसके अलावा यहाँ पे और क्या करवाया जाता था? यहाँ पे पढ़ाया जाता था विदंगाज के बारे में. टोटल नंबर भी आपको याद रखना है. विदंगाज के बारे में बताया जाता था जो की हमारे पास चार होते हैं. कौन-कौन से विदंगाज होते हैं? पहला आता है Phonetics. दूसरा आता है Grammar, यानि की व्याकरण के बारे में इसमें बताया जाता था. तीसरा आ जाता है Metrics. इसमें Basic Calculation, Basic Mathematics आता था. और उसके बाद चौथा आ जाता है Ritualistic Knowledge. यानि की जो भी हमारे संस्कृती से related ज्यान होता है, कि अपनी संस्कृती को कैसे maintain रखना है, उसको आगे वाली generation को कैसे बढ़ाना है, बताना है, ये आता था. एंड एक additional चीज़ इसमें आड़ की गई थी, वो है Astronomy. जैसे कि आपने Astronomy सुना होगा, जो भविश्य बताते हैं, या जो समय important काल, ये सब चीज़ें बताते हैं, तो विदांगास भी इसके अंदर आते थे. उसके बाद वेदिक पीरिएड में स्टूडेंट्स को क्या करवाया जाता था? उपनिशद पढ़ाये जाते थे. उपनिशद पढ़ाये जाते थे, तो टोटल कितने उपनिशद होते हैं? 108 उपनिशद होते हैं. उसके नाम यहाँ पर मैं आपको नहीं बता रही हूँ, बस आप नंबर यादर दीजे. इसमें बताया जाता था दर्शन शास्त्र. दर्शन शास्त्र. दर्शन शास्त्र के अंदर कौन सी चीजे आती थी? इसके अंदर आ जाता था न्याये. उसके बाद आता था योगा. उसके बाद इसमें आता था मिमामसा. देन वी हैव विदानताज. विदानताज, जिसको आप विदानत के नाम से जानते हो. उसके बाद आ जाता था इसमें वैशेशिका और लास्ट आता था संख्या ये सभी चीज़ें हमने लॉजिकल रीसनिंग में भी पढ़ी है अगर आपको याद है तो आप मुझे कॉमेंट करके बता दीजिए करें उसके बाद यहाँ पे एक और चीज़ पढ़ाई जाती है जिसको बोला जाता है भगवत गीता आप लोगोंने जरूर भगवत गीता के बारे में सुना होगा सो वेदिक काल में बच्चों को भगवत गीता भी पढ़ाई जाती थी जब वो गुरुकुल में रहते थे इस समय में क्या होता था इस समय में एक एज निमिट बच्चों की रखी जाती थी कि अगर कोई बच्चा 5 साल का है 5 साल तक की एज तक उनको बेसिक चीज़े बताई जाती थी और 5 साल के बाद उनको एक formal education शुरू करवा दी जाती थी और उस formal education के लिए एक ceremony होती थी जिस ceremony को बोला जाता था उपनियाया ठीके उपनियाय को अगर हम English में बोलें तो initiation इसका नाम दिया जाता है ठीके ये ceremony होती थी कि बच्चा 5 साल का हो गया है and अब उसको formal education दी जाएगी correct, so I hope यहां तक के concepts आपके बिल्कुल clear हो चुके हैं यह बता देना चाहती हूँ कि जो वेद होते हैं जैसे मैंने आपको बताया कि total हमारे पास 4 वेद होते हैं इन सभी वेद को characterize किया गया है जो कि important है कि कौन से वेद के अंदर कौन सी चीज होती है एक्जाम में जरूर पूछा जाएगा तो सबसे पहला वेद है हमारे पास rig वेद ठीक है, rig वेदा को बोला जाता है collection of lyrics collection of lyrics, ठीक है so इस वेद के अंदर किन-किन चीजों को cover किया गया है इस वेद के अंदर सबसे पहले ये सबसे पुराना वेद है जिसके अंदर इतने जादा lyrics होते है और इस में हमारे पास total 10 mandals है एक्जाम में ये पूछा गया है कि rig वेद के अंदर कितने mandal है तो इसके अंदर total 10 mandal है उसके बाद फिर दूसरा वेद आ जाता है इस वेद का नाम है साम वेद साम वेद साम वेद के अंदर क्या है साम वेद को बोला जाता है book of chance आप लोगों को इसका मतलब है कि मंत्र इसके अंदर लिखे हुए है जितने भी आप लोगोंने मंत्र सुने है चाहे हम गायतरी मंतर की बात करें या हम किसी भी मंतर की बात करें वो सारे सामवेद के अंदर लिखे गए हैं इस वेद में टोटल 1, 5, 4, 9 वर्सेज हैं इसको आप डारेक्ली याद रख सकते हो नंबर्स को ठीके और साथ ही इसमें इंडियन म्यूजिक के बारे में भी लिखा हुआ है इंडियन म्यूजिक के जो भी सरगम है सारे गामा पाई आपने सुना होगा वो सारे सामवेद के अंदर लिखे गए हैं इसके अलावा इसमें क्या है इट इस ओनली इन वर्स वो important नहीं है अब हम directly बढ़ते हैं तीसरे वेद की और तीसरा वेद है हमारे पास यजुर वेद तीसरा है यजुर वेद तो यजुर वेद को बोला गया है book of sacrifical prayers right so इसमें क्या है this book is divided into two parts पहला पार्ट है कृष्ण कृष्ण यजुर और इसका दूसरा पार्ट आजाता है शुक्ल यजुर वेद शुक्ल यजुर वेद ठीक है पहला है कृष्ण यजुर वेद तो दो हिस्तों में इसको divide किया गया है और इसमें आपको इतना ही काफी examination point of view से next type जो है next वेद जो है वो है अथर्ववेद अथर्ववेद ओके इसको बोला जाता है book of magical formula book of magical formula इस book में क्या है जितने भी charms है जितने भी spellings है evils है diseases है वो सब इसके अंदर आती है simple language में बोलू आप लोगोंने आयुर वेदा का नाम जरूर सुना होगा आप लोगोंने आयुर वेदा सुना होगा जिसमें की home remedies होती है तो ये सारी चीजें अथर्व वेद के अंदर लिखी हुई है अगर किसी को कोई बड़ी सी बिमारी है और उस बिमारी का solution हमें चाहिए तो इन सभी वेद में से आपको कौन सा वेद पढ़ना हो सकता है तो उसके लिए आपको अथर्व वेद पढ़ना होगा इस तरह के questions exam में आते हैं तो ये basic चीजें है examination point of view से अगर मैं बताऊं तो 2022 की ही एक shift में ये question आया था कि Ayurveda किस बेद में है अगर हमें मंत्र पढ़ने है हमारे जो संस्कृति के अंदर मंत्र है वो किस बेद में हमें मिलेंगे या फिर अगर हमें सरगम के बारे में जानना है तो वो हमें किस बेद के अंदर मिलेंगे तो ये basic से चीजें हैं जो कि आपको जानना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है इसके बाद हमने जैसे कि यहाँ पर बात की थी उपनिशद के बारे में तो मैंने आपको बताया था कि टोटल हमारे पास 108 उपनिशद होते हैं तो ये 108 उपनिशद के अंदर और क्या क्या चीज़े होती हैं ये मैं आपको बताती हूँ अर एक पॉइंट को नोट कर लीजिए तो उपनिशद दे आर फिलोसिफिकल इन नेचर इनको विदानता भी बोला जाता है इसको विदानता बोला जाता है टोटल इसके अंदर 108 नंबर के उपनिशद होते हैं और ओल्डिस्ट उपनिशद इसमें कौन सा है? ये आप लोगों के लिए मैंने एक homework question दे दिया मेरा जो complete full syllabus lecture series है उसमें मैंने ये चीज discuss की है कि उपनिशद में जो सबसे oldest सबसे पुराना उपनिशद है उसका क्या नाम है? ये एक previous year question है जो कि लगभग हर साल पूछा जाता है उसके बाद एक और important topic यह और हम लोग बढ़ते हैं इस topic का नाम है विदानगास जरूर इसको आप लोग नोट कर लीजिए जैसे मर्जी याद रखिए वो आप लोगों को याद रखना ही है क्योंकि एक्जाम में इससे question आते ही है correct तो यहाँ पर हमारे पास विदानगास आते हैं विदानगास total six होते हैं जिसमें कि पहला आता है शिक्षा शिक्षा का मितलब आप सभी को पता होगा दूसरा विदानगा क्या आता है प्रती शाख्या यह क्या है यह fenotics का सबसे पुराना text है यह text का format है text का type है इसको भी दो हिस्सों में divide किया जाता है generally and उसके बाद अगर हम लोग तीसरे की बात करें वो है निरुकता निरुकता ठीक है then we have चंद जिसको चंदा भी लिख सकते हो चंद इसका मितलब होता है matrix यह मैंने आप लोगों को अभी बिताया था next राज आता है इसको आप इस तरह से लिख सकते हो चंद सुत्राज चंद सुत्राज क्या है it was written by पिंगल जो की एक famous text है आप लोगों ने जरूर पिंगल के बारे में सुना होगा इसकी spelling ऐसे होगी पिंगल दिखें यह एक famous text है जिसमें की चंद सुत्रा को लिखा गया है उसके बाद आ जाता है जोतिश जोतिश आप लोगों ने जरूर सुना होगी जोतिश शास्तर क्या होता है जोतिशा यानि की astronomy यह भी इसके अंदर आ जाता है ठीके इस तरह से आप लोगों को यह चीज़ें याद रखनी है जो कि examination के लिए बहुत ही जादा important है नेक्स्ट अगर हम लोग अगले टॉपिक की बात करें तो वो आज आता है Buddhist period तो Buddhist period में हमने देखा था कि 600 इसापूर्व से 1200 इसापूर्व तक का यह समय था तो Buddhist period के साथ हम जैनिजम के बारे में पढ़ते हैं पहले जो कि जादा important है नहीं चलो Buddhist period देख लेते हैं Buddhist period में students कुछ universities आती है famous universities है जैसे कि पहली है नालंदा यूनिवर्सिटी कहां पे है बिहार में है उसके बाद आ जाती है ओदंत पूरी ओदंत पूरी ये भी बिहार में है इन सभी के बारे में हम आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे कि क्या इनके major subjects थे और क्यों ये universities फेमस है उसके बाद आ जाता है सोमापूरी देखें ये तीनों बिहार में है सोमापूरी बिंगॉल में है नौर्थ बिंगॉल में है उसके बाद आ जाता है जगादा जगादा यूनिवर्सिटी भी बिंगॉल में है और लास्ट यूनिवर्सिटी है बल्लभी बल्लभी यूनिवर्सिटी गुजरात के अनबर है तीके सो बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटी है जो कि बुद्धिस्ट पीरिट के समय पे बनी थी उसके बाद अगर हम जैनिजम की बात करें जैन धरम की बात करें तो उस समय पे जैन धरम में किस तरह से काम होता था जैन धरम में कुछ टाइप्स के नौलेज दिये जाते थे जिसमें की पहला था मती जनना बहुत important है बहुत ही ज़ादा important है मती जनना में क्या होता था जो भी हमारे sense organs sense organ क्या होगे जिसे हम समझ सकते हैं चीजों को नांक, आंक, touch वाली feel जो होती है ये सब चीजें समझने के बारे में मती जनना के अंदर बताया जाता था दूसरा आ जाता है शुति जनना शुति जनना शुति मतलब सुनना ठीक है, so knowledge revealed by scriptures जो सुनी सुनाई बाते होती है बहुत से चीज़े आपने अपने पेरेंट से सुनी होंगी चाहे आपने वो अभी तक देखी नहीं है तो वो सब चीज़े सच होती है ये जैनिजम की शुति जनना के अंदर बोला गया था इसरा knowledge होता है अवधी जनना अवधी जनना यानि कि समय के साथ साथ जो चीज़े हम सीखते हैं चौथा है इसमें मना पर्याय जनना मना पर्याय जनना यानि कि टेलीपैथी knowledge हम बोलते हैं कि अच्छा जैसे हमारे घर पे आज कोई guest आ गए तो मैं बोलती हूँ कि अच्छा आज मुझे कुछ feel हो रहा था कि कोई guest घर पे आने वाले हैं या फिर किसी friend का phone आ जाता है तो हम बोलते कि हाँ आज मैं तुझे ही याद कर रही थी तो यह क्या होता है मनन जनना यानि कि मन में हमने कुछ सोचा हमारे मन में कोई feeling आई और वो सच हो गया उसके बाद पांचवा टाइप आ जाता है इसमें केवल जनना केवल जनना जो की temporary knowledge होता है तो आप अभी तक इस वीडियो को repeat करके देख सकते हो मुझे comment करके बता सकते हो अभी तक किसी topic में आपको लगता है कि detail में में कोई एक और session लेना चाहिए तो आप मुझे comment कर दीजिए उसी particular topic पर मैं detail में आपके लिए एक video लेकर के आऊंगी correct तो यहां तक के concepts आपके जो भी है मुझे comment जरूर जरूर कीजेगा ठीक है so next अगर हम लोग बात करें जैसे कि हम Vedic Literature की बात कर रहे थे हमने यहां पर यह सारी चीजें पढ़ ली है अब हम बात करते हैं important and famous universities की जो की ancient universities हैं इंडिया की correct so ancient universities में सबसे पहली आती है तक्षिला यूनिवर्सिटी जो की world की सबसे पहली यूनिवर्सिटी है it is one of the re-owned ancient university of इंडिया located in the city तक्षिला ठीक है so तक्षिला जो है एक city का नाम था जिसके नाम पर यह तक्षिला यूनिवर्सिटी रखी थी the information about तक्षिला is first given from वालमी की रमायन आप लोगों ने वालमी की रमायन के बारे में जरूर सुना होगा तो उन्होंने ही तक्षिला यूनिवर्सिटी के बारे में सबसे पहले information दी थी exam में यह question जरूर जरूर पूछा जाएगा ठीक है and यहाँ पर देखोगे it is mentioned in Buddhist literature मैंने आपको बताया था कि बुद्धिस्ट पीरिड के दौरान यह बनी थी पॉर्टिक लर्नी द जटकास आज एक पाकिस्तान के एक डिस्टिक में आ चुका है जिसे आपको पता ही है कि आजादी से पहले इंडिया पाकिस्तान ने एक ही हुआ करते थे तो यह उनिवर्सिटी इंडिया में काउंट हुआ करती तो आजादी के बाद इसको पाकिस्तान में शिफ्ट हो गई है पाकिस्तान के एरिया में आ गई है आंज यहाँ पर इस पर्टिकराले लली नोन फॉर सम इंपोर्टन्ट सब्जेक्ट्स लाइक स्क्रिप्चर्स, लॉग, मेडिसिन, एस्ट्रोनॉमी, हिंदी मेडम स्टुदेंट्स यहाँ पर देख सकते हैं मिलिटरी साइंस, एटीन, सिल्प्स और आर्ट्स तो यहाँ पर जैसे कि साइंस, मेडिसिन इन चीजों के लिए यह फेमस थी यह वाली स्टेट्मेंट एक्जाम में बहुत बार ऐसी की ऐसी पूछी गई है अगर हम बात करें, इस बिलिएब तैट ओवर 10,000 स्टुदेंट्स फ्रॉम चाइना Babylon and Greece in addition to Indian students studied there बहुत फेमस लोग थे, 10,000 से जादा बच्चे यहाँ से पास आउट हुए थे उस समय में जो कि और भी countries के अंदर आए थे, और भी countries से यहाँ पर पढ़ने के लिए आए थे यह तक्षिला युनिवर्सिटी का एक previous year question है इसमें पूछा गया है तक्षिला and ancient center for higher learning in India was declared as a heritage site by UNESCO इल So heritage site इसको कब घोशित कर दिया गया है? वो इसका correct answer है 1980 तो आपको तक्षिला की history का बस एक question पता होना चाहिए और भी थोड़ा देख सकते हो and उसमें कौन से subjects पढ़ाई चाते थे? आप वो कहां पर है? यह आपको पता होना चाहिए अगर हम कुछ famous personalities की बात करें, कुछ बहुत ही famous लोगों की बात करें जो कि तक्षिला युनिवर्सिटी से पढ़े हुए थे तो उसमें पहला नाम आता है Grammarian Grammarian Panini यह आपने जरूर नाम सुना होगा Grammarian Panini दूसरा आजाता है Cotillia Cotillia जो है वो इसी से पढ़े थे? चंदरगुप्त मौर्य चंदरगुप्त मौर्य भी तक्षिला युनिवर्सिटी से ही पढ़े हुए थे इस तरह से आप देख सकते हो कितनी फेमस युनिवर्सिटी यह उस समय पे हुआ करती थी Then we have second university जिसका नाम है मिथिला मिथिला युनिवर्सिटी So मिथिला is a geographical and cultural region of the Indian subcontinent bounded by Mahananda river in the east the Yangs in the south and Gandaki river in the west and by the foothills of the Himalayas in the north It comprises certain parts of Bihar and Jharkhand and some part of eastern Therai of Nepal So यहाँ पे अगर हम लोग देखे So यह university कुछ Bihar, कुछ Jharkhand and Nepal के section के अंदर आती है and इस university में literature, fine arts, science, scriptures, veds, नियाए, शास्त्र और यह सब चीजें पढ़ाई जाती ही Two subjects that became popular in this university वो क्या थे? वो सबसे पहला subject था नियाए जो कि इस university का एक हम बोलते हैं हर एक university के एक speciality होती है वैसे ही मिथिला university के speciality नियाए थी and तरक शास्त्र था तरक शास्त्र थी के यानि की logic ये दोनों के लिए मिथिला university बहुत ही famous मानी जाती थी then we have तेलहारा university तो तेलहारा क्या है? तेलहारा एक village है नालंदा बिहार में एक नालंदा नाम की जगा है उस सी के अंदर एक village का नाम है तेलहारा जहां पे ये university है and it was the site of a Buddhist monastery in ancient India so किसी समाने में ये बहुत लोगों का मठ स्थान माना जाता था it is located near to नालंदा university so इसके बारे में हम अभी आगे देखेंगे तेलहारा कुट भी तिलास अकीरा so ये important नहीं है आप रस ये देख लीजे तेलहारा university was older than नालंदा and विक्रमशिला university so ये देखो हम सोचते थे कि नालंदा और विक्रमशिला पुरानी है लेकिन उनसे भी पुरानी है तेलहारा university ये बहुत जादे important तो नहीं है बट आपको थोड़ा सा knowledge होना चाहिए कि कई बारे exam में बस इतना सा पूछा जा सकता है कि तेलहारा पुरानी है ये नालंदा ये विक्रमशिला ठीके सो इस point of view से ये important है otherwise ये university के बारे में जादा पढ़ने की जरूरत नहीं है then we have श्रधापीट temple university so it is a cultural site and ancient temple located in Pakistan occupied Kashmir region ठीके सो आपको पता है जो Kashmir का कुछ पार्ट पाकिस्तान में है उसमें ये आता है उसमें ये university आती है it is believed that it was established in 237 Isapur during the region of Emperor Ashoka so Ashoka के समय पे ये university बनी थी text written by Panini and other grammarians were stored in this place ठीके सो ये सब चीजें इसके अंदर आती है ये भी जादा important नहीं है बस इतना knowledge काफी है then we have most important unit जिसका नाम है नालंदा university most important university है ये so Nalanda was one of the famous universities of ancient India and historic center of higher learning in Bihar, India इसके अलावा it was primarily dedicated to Buddhist studies but it also provide education in fine arts, medicine, maths, astronomy, politics and other arts of battle so ये सारी चीजें नालंदा university में पढ़ाई जाती है अगर इसमें हम बात करें इसमें बहुत जादा दूसरी country के students पर आते थे जैसे चाइना, ग्रीज, तिबित यहां के बहुत से students नालंदा university में पढ़े है and क्योंकि ये एक पुराने जमाने की एक एतिखासिक university है प्राचीन भारत की university है फिर भी उस समय यहां पे mission के लिए इतना जादा जोर रहता था कि उस समय भी यहां पे entrance examination हुआ करते थे and education, entrance examination हुआ करते थे and इसमें जो education थी वो बिलकुल free of cost थी बिलकुल मुफ्त में यहां पे बच्चों को शिक्षा दी जाती थी and इसमें subject कौन-कौन से पढ़ाय जाते थे इसमें बुद्धिजम पढ़ाया जाता था वेद पढ़ाया जाते थे logic, sanskrit, grammar, medicine and इस तरह के सारे subjects यहां पे पढ़ाया जाते थे इसके अलावा students आप लोगों ने एक नाम जरूर सुना होगा जो की है बक्तियार यह एक ही है ठीक है बक्तियार खिलजी बक्तियार खिलजी का नाम आपने सुना होगा बक्तियार खिलजी ने नालंदा यूनिवर्सिटी को बिलकुल destroy कर दिया था बट यह उस समय पे बहुत फेमस हुआ करती थी नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हो नालंदा यूनिवर्सिटी से एक इंपोर्टेंट क्वेशन है जो की पीवाई क्यू है एक्जाम में पूछा गया था करेक्ट इसमें direct proof or statement है आप question को पढ़ लीजेगा मैं answer आपको बता रही हूं directly अगर समझ आ गया है तो भी मुझे comment कीजिए students अगर आपको यह session पसंद आ रहा है और आप चाहते हो कि मैं इसको continue रखूँ तो please मुझे comment कीजिए मैं definitely आप सभी students के request को हमेशा की तरह पूरा करूँगी and अगर आपको लगता है कि कोई और topic भी इसमें include होना चाहिए तो भी मुझे आप comment करके बता सकते हो next unit we have Odantapuri University so it was set up in Odantapuri जो कि बिहार में है Buddhist Maha Vihara जो है यह university है and it was founded by the Pala Emperor Gopala I in the 8th century 8th century में यह बनी थी बस इसमें इतना याद रख लीजिए and the university attracted students from so many countries and that was attained by Nalanda और Vikramshila University then we have one more university that is Vikramshila important है यह भी Vikramshila is mostly known as Tibitian sources exam में यह statement as it is आती है कि Tibitians की university किसको बोला जाता है या उससे related study कहां पे होती है तो वो है विक्रम शिला पर्टिकिलर्ली तव वोक्स आफ तरण्था 16th to 17th century तिब्टियन मॉंक हिस्टोरियन लॉजिक, वेदा, एस्ट्रोनॉमी, अर्बन डेवलप्मेंट, लॉग, ग्रामर, फिलॉसपी यह सारी चीजें इस university के अंदर पढ़ाई जाती थी विक्रम शिला university के founder कौन है इसके founder है धरम पाल important question है ठीक है तो यह कुछ important university थी जो की आपको definitely exam में पूछी ही जाएंगी at any cost then we have next topic next topic जो है इसका नाम क्या है इसका नाम है new national education policy जिसको NEP 2020 के नाम से जाना चाता है अब यह topic हर साल exam में आता है इसमें से दो questions जरूर पूछे जाते है लेकिन यह topic बहुत बड़ा है तो मैंने इसको यहाँ पे कबर नहीं किया है already topic पे separate video में आपके लिए लेकर आई हूँ जिसका link आपको description box में मिल जाएगा जरूर उस video को देखिए and मुझे comment करके बताईए कि आपको वो session पसंद आया कोई doubt रहेगा तो भी आप उस video के नीचे मुझे comment करके बता सकते हो इसके बाद next बड़ते हैं important topic है यह भे कि regularity regulatory bodies कौन सी है higher education में so higher education को बहतर बनाने के लिए कुछ commission कुछ bodies बनाई दी थी जिनके अपने-पने responsibilities होती है उसमें सबसे पहला आता है ICHR का नाम so ICHR मतलब Indian Council of Historical Research यह क्या है यह एक autonomous body है यानि की स्वायत निकाय है ministry of education के अंदर ही आता है it provides financial assistance to historians and scholars through grants, fellowship and symposia तो यह क्या करता है जो भी इतिहासकार होते हैं जो history पे research continuously करते रहते हैं उनको यह grant देता है कुछ fellowship देता है कुछ fund देता है कुछ पैसे देता है ताकि वो easily research कर सके its headquarter is in Delhi with regional centers in Pune, Maharashtra Bengaluru Karnatka and Gowahati Aasam its post chairman was the historian Ram Sharant Sharma तो यह खुद एक historian थे इसलिए यहाँ पे देख सकते हो कि यह किस तरह से बहुत सारे इतिहास कारों को और जादा motivate करते हैं कि वो research करते रहें ICHR is founded by grant in aid received from department of higher education and इसका objective क्या है इसका objective यह है कि जो भी इतिहास कार है वो इकठे होकर बहुत से research करें जिससे कि और भी जादा हमारे देश का नाम बढ़ सकता है और आपको बता ही होगा कि research जितनी जादा होती जाएगी उतना जादा development भी होता रहता है और साथ ही यह scientific and objective history को एक national level पर direction देने में भी मदद करता है second है हमारे पास IAICTE All India Council for Technical Education यह क्या है यह statutory body है यानि कि विधानिक निकाय है and यह national level council है जो कि technical education पर ध्यान देता है अगर देको हमारे इंडिया की ही अगर हम बात करें तो बहुत से technical courses होते है उन technical courses का क्या syllabus होना चाहिए किस तरह से उसको आगे बढ़ावा दिया जाना चाहिए तो उन सब चीजों को manage करने उन सब चीजों को handle करने के लिए responsible है AI CTE जो कि examination point of view से important topic है तो पहले यह क्या था एक advisory body था अब यह बन चुका है statutory body तो इस तरह के questions में देखो आप लोगों को statement based questions आते हैं अगर आपको पता है statement based questions कैसे होते हैं तो बहुत अच्छी बात है तो मैं इस से देखो आपके रहा NTA concept clear करता है कि statement देगा तो concept clear होंगे clear होंगे आपके तभी आपको उसका correct answer दे सकते हो अगर आपको नहीं पता कि statement based questions कैसे होते हैं कैसे उनको solve किया जाता है तो आप description box देखिए वहाँ पे एक video का link मैंने दिया हुआ है या फिर मुझे comment कर दीजिए मैं separately आपके साथ link share कर दूँगी तो आपको idea हो जाएगा कि कैसे questions यहां से पूछे जाते हैं जो कि statement based होते हैं AICTE was given statutory status by act of parliament and it is responsible for proper planning coordinated development of India's technical education and management education system and इसका headquarter है डेली में इस तरह के headquarter वाली important होती है statements एक्जाम में पूछी जाती है और इसके objectives की पात करें इसका objective होता है अपनी technical education का अच्छे से plan करना फिर उसको formulate करना जो plan किया है उसको implement करना उसके बाद उसका maintenance का ध्यान रखना उसके जो standards है उसके जो norms है norms का मतलब होता है rules regulations ठीक है education की जो quality है and जो उसका हम accreditation देते हैं उन सब चीजों का ध्यान रखना ही एक major focus है AICTE का next आजाता है ICSSR जोसका नाम है Indian Council for Social Science Research इसके नाम से पता चल रहा है कि social science related कोई भी research अगर करते हैं तो उसको handle करना उसको manage करना इस department का रोल होता है तो ये national body है overseeing research in social sciences in India and 1969 में इसको establish किया गया था इसका headquarter भी कहा है न्यू डेली में ही है the council formally became active in July 1981 तो देखो ये बन तो गई थी 1969 में लेकिन 1981 में ये officially activate कर दी गई थी जुलाई वाले मन्त में next आजाता है UGC जो कि एक सबसे जादा important topic है exam हमारा नाम है NTA UGC Net तो इसमें UGC के question आना जाहिर सी बात है तो UGC के full form University Grant Commission it is a statutory body देखें statutory body है अगर आपको पता है कि statutory body क्या होती है तो मुझे comment करके जरूर बताइए ताकि और बच्चों को भी इसमें मदद हो जाए बिधानिक निकाय है ये ये ministry of education के अंदर आता है अब उसका नाम ministry of education हो गया है it is charged with coordination, maintenance, determination of higher education standards so higher education इंडिया में जो है उसके सारे काम को coordinate करना उसको अच्छे से ध्यान रखना काम जो हो रहा है वो सही हो रहा है उससे फाइदा students को होता है कि नहीं होता है ये सब चीजों का ध्यान रखना इसका भी headquarter New Delhi में है and six regional center है पूने, बोपाल, कौलकाता हाइदरबाद, गोवाहाटी and बेंगलॉर a proposal to replace it with another new regulatory body called HECI तो इसको एक नहीं regulatory body से replace करने का proposal आ चुका है जिसका नाम है HECI under the consideration by government of India so government of India का ही ये decision है कि इसको इस तरह से change कर दिया जा सकता है then we have जैसे कि यहां पर आप देख सकते हो वही है UGC के बारे में ही हमने यहां पर लिखा हुआ है इसके important centers है head office New Delhi छोटे-छोटे offices यान की regional offices कहां पर है in six cities में है अब आते हैं अगले topic की और जिसमें हम बात करने वाले हैं characterization of universities के बारे में so universities को किस तरह से characterize किया गया है किस तरह से उनको अलग अलग हिसों में divide कर दिया गया है यह हम देखेंगे तो सबसे पहले आता है central university, state university, private then deemed to be universities तो total इंडिया में 48 central है 392 state है 317 private universities है and 125 deemed to be universities है total 82 universities इंडिया में running है इस समय पे इसके अलावा कुछ important points है जोगी you just in it examination के लिए students आप सभी को पता होना बहुत ही जादा जरूरी है so यहाँ पे अगर हम लोग देखें सबसे पहले the state with most universities so राजस्तान में सबसे जादा universities है total 76 कौन से state में सबसे जादा deemed to be universities है deemed to be universities होते है जो कि वो खुद से ही इनका curriculum इनका syllabus इनका हर एक pattern वगरा design करते है तब मिलनाडू जिसमें के 28 universities है उत्तरप्रदेश और गुजराथ have most state universities 28 राजस्तान has most private universities total 46 ठीक है तो 76 में से 46 तो देखो राजस्तान में private universities ही है उत्तरप्रदेश में total 6 central universities है examination के लिए ये वाली slide आपकी बहुत जादा important है इसको आप note कर लीजे तो यहाँ पर आप देख सकते हो central university से related a question है इसमें समझने जैसा कुछ भी नहीं है बस direct definitions है कि central university कैसे काम करती है क्या-क्या responsibilities होती है and answer भी मैंने mention किया हुआ है so next topic आता है polity and governance जिसमें कि हम Indian constitution यान की भारतिय समझने बारे में सबसे पहले बात करेंगे Indian constitution is a comprehensive document containing details with the objective of providing stable and fair governance to its people and it starts with the preamble beginning statement promising justice, liberty, equality and fraternity three new words have been added to it socialist, secular and integrity so ये तो basic चीज़ें थी अगर हम लोग detail में बात करें so Indian constitution में exam के लिए क्या important है ये मैं बताती हूँ so इसमें total 448 articles है जिसको की 25 हिस्सों में divide किया गया है and 12 schedules है and there are total 103 amendments that have been made and originally it comprises of 395 articles in 22 parts and 8 schedules so ये जो numbers है ये वाला जो point है ये आप लोग जरूर note कर लीजिए exam में 100% यहां से statement पूछी जाती है इंडियन constitution क्या है पूरे world में सबसे लंबा constitution and lengthiest constitution है Indian constitution and the idea to frame the constitution of India was first suggested by communist leader M.N. Roy तो इसको idea किसने दिया था constitution बनाने का M.N. Roy ने ये idea दिया था इसके अलावा अगर हम लोग बात करें prominent members की prominent members of the constituents or committees of the constitutional assembly who framed the constitution simple से language में बोलते हैं कि Indian constitution को बनाने में कौन से वो members है जिनकी committee बनी हुई थी जिनका इसमें बहुत बढ़ा हाथ है तो सबसे पहला नाम तो आप लोगों ने जरूर सुना होगा क्या नाम है मेरे ये बोलने से पहले मैं चाहती हूँ कि आप सभी comment जरूर कर दीजिए वो नाम है B.R. Ambedgar Dr. Bheem Rao Ambedgar drafting committee के member थे ये उसके बाद आता है जवाहरलाल लहरू जी का नाम Union Power committee Union Constitution committee and state committee इनके अंदर आती थी ठीके तीसरा नाम आ जाता है राजिंदर परसाद का Rules और Procedures जो थे committee के वो सब इस category में आते थे अंद उसके बाद आ जाता है सर्दार पटेल तो ये चार नाम हैं जो के examination point of view से बहुत important है आपको ये याद रखना जरूरी है ठीके इसके अलावा अगर थोड़ा सा मैं आपको ये भी पिता देना चाहती हूं कि हमारा जो constitution है उसका source कौन कौन सा है कहां कहां से उसका idea आया कहां कहां से उसमें मदद मिली तो पहला है इसमें इसमें इतना ही मैं अभी आप लोगों को फिलाल बताना चाहती हूं नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं जैसे कि मैं आपको बताया NEP 2020 इस पर अल्रेडी एक वीडियो बन चुकी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लीजिए similarly times higher education world university ranking and NIRF ranking जो है ये हम लोगों ने discuss किया है अगर आप चाहते हो कि latest video भी मैं इस पर लेकर के आऊं जो कि important topic है rankings related हमेशा exam में question आते हैं ठीक है तो ये current affair के अंदर count किया जाता है जो कि हम definitely जल्दी से जल्दी आपके साथ share करेंगी then we have next topic जो कि हमारा आज का last and important topic है government schemes to improve the education so government ने कौन-कौन सी schemes बनाई है जिसे के education को improve किया जा सकता है so पहली scheme का नाम है समग्र शिक्षा ठीक है समग्र शिक्षा क्या है क्यों बनाया गया कब बनाया गया है ये मैं आपको बताती है so it subsumes three centrally sponsored scheme तीन schemes को मिला करके एक बनाया गया है समग्र शिक्षा तो सबसे पहली scheme आती है इसके अंदर SSE यानि कि सर्व शिक्षा अभियान दूसरी आती है RMSE जिसका मतलब है राश्ट्रिय माध्यमिक शिक्षा अभियान तीसरी आती है TE यानि कि teacher education तो ये तीनों के combination से समग्र शिक्षा को बनाया गया है this scheme treats school education holistically as a continuum from preschool to class 12 तो preschool से लेकर के class 12 तक के बच्चों को इसमें रखा गया है main emphasis of the scheme is on improving the quality of school education by focusing on two T's कैसे school इस शिक्षा को बहतर बनाया जाए इस पे ध्यान दिया जाएगा and इसके अंदर तीन T पे ध्यान दिया जाएगा पहला T है teacher and दूसरा T है technology correct next we have right to education act the act was amended in 2017 to ensure that all teachers acquire the minimum qualification prescribed under this act यानि कि हर एक इंसान जो शिक्षक बनना चाहता है उनके पास एक proper qualification होनी चाहिए यह इस act के अंदर रखा गया है NDC चीजपिस पे ध्यान दिया जाता है next आ जाता है नवोदे विद्याले नवोदे विद्याले scheme provides for opening of one जवाहर नवोदे विद्याले in each district of the country so overall इंडिया में कितने सारे states है हर एक state के अंदर कितनी सारे districts है लगबग हर एक district में एक जवाहर नवोदे विद्याले होना चाहिए यह scheme के लिए नवोदे विद्याले नाम की scheme बनाई गई है अब इसमें confuse मत होई है school का नाम भी यह है scheme का नाम भी यही है जिससे के rural talent को जो है equal level की quality education हम provide करा सकते है और साथ ही यहाँ पे जो बच्चे गरीब घर से हैं जो की अच्छे हैं पढ़ाई में उन लोगों को residential education दी जाती है आपको बता है कि यहाँ पे बच्चों को hostel में रखा जाता है next we have so it is under centrally sponsored scheme of samagrshikshah so samagrshikshah के अंदर ही यह scheme आती है and it aims at building the capabilities of around 42 lakh teachers so इसके अंदर total 42 lakh teachers को include किया जाएगा head of schools जो है जो principal होते है school के faculty members को add किया जाएगा different different blocks के and फिर एक samagrshikshah program और यह मिला करके बहुत ही अच्छा school education यहाँ पे बनाया जाएगा national curriculum framework national curriculum framework promotes joyful learning through cultural activities, art, music, dance, role play इनके साथ छोटे-छोटे बच्चों को कैसे पढ़ाया जाएगा कि उनका entertainment भी होता रहे and वो concept को समझते भी रहे यह चीज़े इसके अंदर आती है दिन भी है प्रधान मंत्री innovative learning program जिसका नाम है द्रूफ द्रूफ तारा आपने जरूर सुना होगा उसी नाम पे यह नाम रखा गया है इसमें क्या है जुतने भी talented बच्चे हैं उनमें क्या talent है कैसे उनके talent को कई लोग होते न कि talented होते लेकिन उनको एक अच्छा platform नहीं मिल पाता तो कैसे उनके गुण को उनके talent को आगे बढ़ाया जाए उन बच्चों को बढ़ावा दिया जाए ताकि उनकी भी तरक्की हो देश की भी तरक्की हो इसके लिए प्रधान मंत्री innovative learning program बन आया जा सकता है तो वो सारे plans हम government को बता सकते हैं अगर government उनको implement करती है तो वो बहुत अच्छा हो जाता है निक्स आता है new education policy जो की 2020 में बनी थी इसमें आप लोगों को पता है कि 10 plus 2 format को close कर दिया गया है हर एक student को एक बहतर higher education देने का मौका यहां पे दिया गया है इसके अंदर 10 plus 2 को हटा करके 5 plus 3 plus 3 plus 4 format को लाया गया है जैसे कि मैंने आपको बताया कि new education policy पे एक separate वीडियो मैंने अल्रड़ी बनाई है जिसका link description box में available है तो आप वहां पर उसको जा करके जरूर देख लीजेगा इसके अंदर बहुत से ऐसे initiatives ले गए हैं जिनको की सरकार ने अभी use करना मतलब की implement करना शुरू कर दिया है जोकि अल्रड़ी 2023 से 2020 से implement हो चुके है और बहुत से ऐसे इसमें rules और regulations ऐसे हैं जिसको की अभी तक सरकार ने implement नहीं किया है लेकिन वो जल्द ही implement करेंगे जैसे कि कुछ target हैं जो की 2022 तक पूरे कर देने हैं कुछ target ऐसे हैं जो की 2025-2022 से शुरू होने वाले थे इस तरह से सबसे ची बात इस new education policy की मैं आपको यह बता देना चाहती हूँ जैसे कि अगर एक student माल लीजिए अपना first semester ABC नाम के college से करता है and by chance उन student के parents की कहीं पर transfer हो जाती है उनको अपनी state या city से बाहर जाना पड़ता है तो उनको अपना दूसरा semester second XYZ university से करने का पूरा अधिकार है पहले क्या होता था बच्चे ने first semester किया second में अगर कहीं और जाना पड़े तो उनका सार पूरा waste होता था उनको मेशर first year से ही entry मिलती थी बट अब यह चीज को हटा दिया गया है ओवरॉल इंडिया में education के same नियम रहेंगे equal level की quality education सबको दी जाएगी फिर आप इंडिया में कहीं भी course कर सकते हो आपको same benefits वहाँ पे मिलेंगे ऐसा नहीं है कि किसी university में different syllabus है किसी university में different syllabus है तो यह major focus है new education policy का तो आज के लिए सरफ इतना ही thank you so much for watching this video and I wish you all the very best